भी इस पूरे मसले में सक्रिय हो चुकी है। ग्रीन कॉरिडोर बना करके जिस प्रकार से ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन ऑक्सीजन टैंकरों के साथ त्वरित, क्योंकि ग्रीन कॉरिडोर है, वो त्वरित जाके उन राज्यों में पहुंच रही है जिन राज्यों में ऑक्सीजन की कमी है। तो ये सारे प्रकल्प किए जा रहे हैं। और ये जो कहा जा रहा है कि बीजेपी शासित राज्यों को दिया जा रहा है, दूसरे राज्यों को नहीं दिया जा रहा है, अभी आपके रिपोर्ट में आपने दिखाया कि जो ग्रीन कॉरिडोर और ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन आपके रिपोर्टर दिखा रहे थे वो वाइजाग मतलब विशाखापट्टनम, बोकारो और राउरकेला, इन तीनों जगह जा रहे थे। तीनों ही स्थान भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों में नहीं है। एक आंध्र प्रदेश में है, एक छत्त-, एक झारखंड में है और तीसरा राउरकेला मेरे गृह राज्य उड़ीसा में है। तीनों में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं है। तो मैं हाथ जोड़ के निवेदन करूंगा, ये तू तू मैं मैं की राजनीति समाप्त हो, हम लोगों को कॉन्फिडेंस देने वाली बात और सच्ची बातें करें।
Sambit जी, हमने आपको बिल्कुल नहीं रोका। जो भविष्य का आपने प्लान बताया है Sambit जी, वो राहत देता है, लेकिन आज की स्थिति पर आपने कोई बात नहीं की।
धन्यवाद।
जो कोरोना की पहली लहर के बाद आशंका थी दूसरी लहर की, उसके लिए हमें जो तैयारी हमारी जो केंद्र सरकार राज्य सरकारों को करनी चाहिए थी, उस पर आपने कोई बात नहीं की। Sambit जी, अगर एक भी व्यक्ति ऑक्सीजन की कमी से आज मर रहा है तो क्या आपको तकलीफ नहीं हो रही है Sambit जी?
मैं जवाब देता हूं।
और क्या आज आप ये दिल पर हाथ रखकर नहीं कहेंगे कि उसके लिए जिम्मेदार कौन है Sambit जी?
देखिए सईद भाई, आपने ठीक कहा, एक भी व्यक्ति अगर ऑक्सीजन की कमी के कारण क्या, अगर एक भी व्यक्ति आईसीयू में वेंटिलेटर में ऑक्सीजन होते हुए, मेडिसिन्स होते हुए भी अगर उसकी मृत्यु होती है, चाहे वो कोरोना से हो या किसी भी कारण से हो, वो तो दुखद ही होता है, कभी भी उसको तो जस्टिफाई नहीं किया जा सकता। मगर आपने भी सही कहा, क्या अब हिंदुस्तान ने कहीं ना कहीं ये सेकेंड वेव ये आएगा, इसको पढ़ने में देरी की? देखिए, राज्य सरकार भी रिपोर्टें देती हैं और केंद्र सरकार भी रिपोर्टें मंगवाती है। यहाँ तमाम राज्य सरकारों के प्रवक्ता भी हैं और यहाँ पर तमाम डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज के प्रवक्ता भी हैं। मैं तो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के नाते कहूँगा, हाँ, कई भारतीय जनता पार्टी शासित राज्यों ने भी ये रिपोर्ट नहीं भेजी थी कि हमें ऑक्सीजन की आवश्यकता रहेगी या स्थिति कुछ दिनों में खराब होने वाली है। ठीक उसी प्रकार ना ही ममता जी ने ये रिपोर्ट भेजी थी, ना ही आम आदमी पार्टी के दिल्ली ने ये रिपोर्ट भेजी थी, ना किसी राज्य ने भेजी थी। मुझे लगता है ये रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सबको ओन अप करना पड़ेगा।
बहुत अच्छी बात है Sambit जी, आपने माना और आपने कहा कि हम सबकी सामूहिक जिम्मेदारी है। डॉक्टर अजय, जिस तरह से लोग मर रहे हैं, न सिर्फ ऑक्सीजन की कमी है बल्कि दवाएं नहीं हैं, रेमडेसिविर गायब हो चुकी है, दिखाई नहीं दे रही, हॉस्पिटल्स में बेड्स नहीं हैं, वेंटिलेटर्स की तो बहुत दूर की बात है। Sambit जी, मेरे पास बहुत सारे आंकड़े भी हैं वेंटिलेटर्स को लेकर और उन आंकड़ों पर भी आपसे बात करेंगे आगे।